हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने परिवार ak navlakar classes पर। तो देखिए दोस्तों, ज़्यादा आपको चिंता करने की आवश्यकता नहीं, मैं जानता हूं कि समय बहुत कम है, लेकिन कैसे करेंगे, पढ़ना तो पड़ेगा ही आपको साथ ही साथ, क्योंकि कम समय में ही आप तीर मारिए, एक पोस्ट ले लीजिए, आप मन में ठान लीजिए जरूर आएगा। बहुत ही कम समय में हम लोग बहुत जल्दी तरीके से करेंगे। मैं बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं करूंगा आज। देखिए बहुत सारे लोग कमेंट किए थे कि सर साधारण ब्याज, साधारण ब्याज के भाग दो कब आएगा, तो भाग दो लेकर के आए हैं। और ये जो प्रश्न आज हम लोग चर्चा करने वाले हैं, बहुत मज़ेदार बात है। ये साधारण ब्याज ये भाग दो है और इसमें जो है एक चीज़ बता दूं मैं, मज़ेदार बात ये है कि ये जो क्वेश्चन आज आपको करा रहा हूँ मैं, ये एसएससी जीडी में 2021 में अभी नवंबर में, फिलहाल अभी आपके दिसंबर में जो हुआ है ना एसएससी जीडी का एग्जाम, उसमें पूछा गया क्वेश्चन है, ये ध्यान रखेंगे, तो इसलिए प्लस पॉइंट है, उसी को आपको सॉल्व करा रहा हूं मैं। तो चलिए दोस्तों, शुरू करने से पहले अगर चैनल में नए होंगे तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और बेल आइकन प्रेस करके ऑल में रखिएगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक शेयर करके हमें प्रमोट जरूर करें। चलिए देखते हैं क्या प्रश्न दिया गया है। पहला प्रश्न को पढ़ेंगे। एक राशि साधारण ब्याज से तीन वर्षों में बारह सौ छियासी रुपये तथा चार वर्षों में चौबीस सौ अड़तालीस रुपये हो जाती है, ब्याज की वार्षिक दर प्रतिशत में ज्ञात करना है। इसी तरह से क्वेश्चन पूछे जाते हैं आपके एग्जाम में, आप हड़बड़ा जाते हैं। बहुत ही सरल है, एकदम ज़्यादा आपको कंफ्यूज होने की आवश्यकता नहीं है, बस अभ्यास करिए आप लोग। चलिए देखते हैं तीन वर्षों में कितना दिया है, आपको कुछ नहीं करना है यहाँ पे। तीन वर्षों में कितना दिया है, तो देखिए तीन वर्षों में कितना दिया है बाईस सौ छियासी और चार वर्षों में चौबीस सौ अड़तालीस रुपये हो जाती है। तो घटा दीजिए पहले तो चौबीस सौ अड़तालीस में कितने, चौबीस सौ अड़तालीस में बाईस सौ कितने को, छियासी को घटा दीजिए। तो देखिए आठ में से छः गया दो, चार, चार में से तो ये चार चौदह में से आठ, चार में से आठ घटेगा नहीं तो चौदह मान लीजिए, या उधार ले लीजिए चार से तो भी जैसा भी, तो ये कितना हो जाएगा छः, हाथ की लाए एक, और चार में से तीन गया तो एक, और ये क्या हो जाएगा कट जाएगा। आया कितना हमारे पास एक सौ बैसठ रुपया। कितना रुपया, एक सौ पैंसठ रुपया। तो अब देखिए ये तीन वर्षों से, तीन वर्ष और चार वर्ष के बीच अंतर जो है, तीन वर्ष देखिए तीन वर्षों में दो सौ छियासी, बाईस सौ छियासी रुपये तथा चार वर्ष में चौबीस सौ अड़तालीस रुपये हो जाता है। तो तीन वर्ष व चार वर्ष में अंतर कितना है, तीन और चार वर्ष में अंतर कितना आया, तो लिख लीजिए अंतर कितना आया हमारा एक सौ बैसठ रुपया। ये ध्यान रखेंगे कितना आया एक सौ बैसठ रुपया। तो देखिए एक वर्ष में कितना आया, लिखिए यहाँ पे एक वर्ष में कितना आया हमारे पास, एक वर्ष में देखिए दोनों का अंतर, दोनों को घटा देंगे तो एक वर्ष निकल जाएगा आपका। तो कितना आया एक वर्ष में एक सौ बैसठ रुपया आया। कितना रुपया आया एक सौ बैसठ रुपया। तो तीन वर्ष में कितना आएगा, अब देखिए एक वर्ष का तो निकाल लिए क्योंकि घटाए तो समझ में आ रहा है ना आप लोगों को, एकदम जो है एकदम बेसिक रूप से ही है ये, आप देख सकते हैं यहाँ पे। तो ये दोनों को घटाए तो एक वर्ष का निकल गया। अब तीन वर्ष का निकालेंगे तो तीन वर्ष का कैसे निकालेंगे, एक सौ बैसठ गुणा तीन, तो कितना आएगा जी, तीन दोने छः, तीन छके अट्ठारह की आठ, हाथ की लायक, तीन एकम तीन एक चार, तो चार सौ छियासी रुपया हो जाएगा। कितने में, तीन वर्ष में चार सौ छियासी हो गया। अब देखिए तीन वर्ष में चार सौ छियासी निकाल लिए, तो इसी को जो है अब बाईस सौ छियासी में घटा दीजिए। बाईस सौ छियासी में कितने को, चार सौ छियासी को, तो चार सौ छियासी घटाएंगे शून्य हो जाएगा, शून्य हो जाएगा, बारह में चार गया आठ, और ये एक, तो कितना हो जाएगा, दो में से एक गया तो एक, कितना हो गया अट्ठारह सौ। कितना आ गया हमारे पास अट्ठारह सौ, ध्यान रखेंगे कितना हो गया अट्ठारह सौ। तो अब मान लीजिए कह रहा है प्रतिशत में हमको ज्ञात करना है क्या चीज को, ब्याज को। तो प्रतिशत में ज्ञात करने के लिए कैसे करेंगे, अब देखिए चार सौ छियासी रुपया जो आया है हमारा तीन वर्ष में, तो तीन वर्ष को हम लोग देखिए तीन वर्ष का कितना बताया है बाईस सौ छियासी, तो तीन वर्ष में गुणा करके चार सौ छियासी आया, उसी को घटा दीजिए तो आया कितना हमारे पास अट्ठारह सौ रुपया आया। ये वाला जो है कितना है अट्ठारह सौ। अब इसका परसेंट कैसे निकालेंगे, तो देखिए इसका परसेंट निकालेंगे एक सौ पैंसठ बटे अट्ठारह सौ गुणा सौ, परसेंट निकालना तो आपका आता, आपको आता होगा। तो यहां से दो शून्य को दो शून्य से कटा दीजिए, यहाँ दो निया अट्ठारह, दो अट्ठे सोलह, दो एकम दो, नौ एकम नौ और नौ निया इक्यासी, तो बराबर आ गया नौ परसेंट। यही आपका आंसर आ जाएगा। क्या आंसर आ जाएगा, नौ परसेंट। तो देखिए ब्याज की वार्षिक दर जो है प्रतिशत में कितना प्रतिशत आ गया, नौ प्रतिशत। तो इस तरह से जो क्वेश्चन पूछा जाएगा आप इस तरह से सॉल्व कर सकते हैं। थोड़ा सा अभ्यास करेंगे तो कोई भी तरीके से जो प्रश्न पूछेगा आपसे बढ़ने वाला है। चक्रवृद्धि ब्याज भी मैं करा दूंगा आपको। और जो है साथ साथ जो है अब मैं सोच रहा हूँ कि हर दिन हम लोग एक अभ्यास सेट करें, कोशिश करता हूँ, मैं बोले रहता हूँ लेकिन मेहनत जो है ज़्यादा करना पड़ता है, वीडियो आ नहीं पाता है आप लोगों का। तो कोशिश करूँगा कि अभ्यास जरूर कराऊँ आप लोगों को, बड़ा अच्छे से तैयारी में जुट जाइए आप लोग।